हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज आप लोग के सामने एक न्यू टॉपिक लेके आया हूं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि मुझे एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ऊपर ये वीडियोस, ट्यूटोरियल्स वीडियो बनाने के लिए, जहां पर <clears throat> जावा के ऊपर मैंने लाया हुआ है। और जावा के ऊपर काफ़ी सारे लोगों ने ये कमेंट किया था कि जावा की वीडियोस उन्हें ज़रूरत है, उन्हें सीखना है। तो आज मैंने जावा के ऊपर ही ये वीडियो बनाया है जो आप लोग के लिए है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये बेसिक पूरी तरीके से ये जो पूरी वीडियो होगी प्लीज़ थोड़ी लंबी होगी, पेशेंस रखिएगा और सारा पूरा कंप्लीट ये एंड तक ये वीडियो देखिएगा, आप लोग ज़रूर देखिए, तब आपको समझ में आएगा कि थ्रू Command Line Argument के थ्रू कैसे Java program को रन करते हैं और ये कि क्यों इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जावा के बारे में आज हम लोग कम्प्लीटली जानेंगे। स्टार्टिंग ये स्टार्टिंग आपका ट्यूटोरियल वीडियो है, इसके बाद next by one by one आते रहेंगे। तो ये बेसिक है और कैसे रन करेंगे आप अपने सिस्टम में, तो आज यहाँ पर हम लोग जानेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि <clears throat> जावा क्या, what is Java, जावा क्या है। जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि प्लेटफॉर्म एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है कि ये एक हाई लेवल लैंग्वेज है जो कि robust object oriented secure programming language है। जहां पर जावा डेवलप किसके द्वारा किया गया था, ये सन माइक्रोसिस्टम के द्वारा ये डेवलप किया गया था, जो कि जिनका आविष्कारक जेम गोसलिंग है। और ये अभी फ़िलहाल तो मतलब ये जावा ओरेकल के अंडर में आ गया है, जो कि ओरेकल इसे मेंटेन करती है। और जेम गोसलिंग जावा के फादर के नाम से जाने जाते हैं। और जावा जब 1995 से पहले जावा को ओक के नाम से जाना जाता था। ये एक जो जेम गोसलिंग की जो पुरानी कंपनी थी, जो कि रजिस्टर्ड कंपनी कंपनी थी रजिस्टर, जो कि जावा के बारे में वो पहले ओक के नाम से जाना जाता था। तो जो बेसिक चीज़ें हैं जावा के बारे में, जावा बहुत ही ये बहुत ही हाई लेवल लैंग्वेज है, रोबस्ट है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, सिक्योर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। और जावा एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज भी है, जो इसका हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो है कोई भी एनवायरनमेंट में रन कर सकता है। क्योंकि इसमें जावा में क्या है, जावा में रन करने का जो मेन फैक्टर है वो है जेआरई, जिसको जावा रन टाइम एनवायरनमेंट जिसको कहते हैं। और इसके साथ साथ जावा एपीआई उसमें होता है, तो इसी के लिए इसको प्लेटफॉर्म भी कहते हैं। तो जावा आपने समझ गए कि जावा है क्या। तो आगे बढ़ते हैं। जावा का जो पहला प्रोग्राम है, इसके बाद हम लोग जानेंगे Java program के लिए हम लोग को क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगा। तो पहला तो हमें यहाँ पर एक अपने जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर में जेडीके ज़रूरत पड़ती है। तो जेडीके क्या करता है, हमारे प्रोग्राम को रन करा कराने में हमें इजी करती है। तो यहाँ पर पहले आपको अपने सिस्टम में जेडीके डाउनलोड करना होगा, और मैं इसके जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जेडीके डाउनलोड करने का जो लिंक है मैं आपको दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने सिस्टम में। और इसके बाद जावा को आप रन कर सकते हैं।
तो नेक्स्ट इसके बाद चलते हैं कि जावा में क्या इसमें रन करने के लिए जो हेलो अगर सिंपल जावा जो प्रोग्राम है उसको रन कराने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है। पहले जेडीके है जो कि आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी और आपको से पाथ सेट करना होगा जेडीके जो कि बिन डायरेक्टरी से लेके आपको साठ जो उसकी पाथ है उसको आपको सेट करना पड़ेगा, तब जाके आप उसको कंपाइल और रन कर सकते हैं Java Program को। तो इसके बाद चलते हैं यहाँ पर कि पहला तो Java Program के कैसे आप सिंपल एक प्रोग्राम कैसे रन कराएँगे। तो पहला ये सिंपल प्रोग्राम है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप लाइन बाय लाइन यहाँ पर आप कॉपी करके भी आप अपना प्रोग्राम में आप अपना जो नोटपैड है वहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको प्रैक्टिकली भी शो करूँगा, इसके बाद दिखाऊँगा सारी चीज़ें कैसे करते हैं। तो ये थोड़ी सी लंबी होने वाली है वीडियो, एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो इसके बाद आती है आपकी ये जो सिंपल Java Program है। देखिए पहला है इसमें class, class simple bracket open curly bracket, उसके बाद आपका है आपका पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, उसके बाद string args third bracket close open close, फिर आपका ब्रैकेट क्लोज हो रहा है फर्स्ट ब्रैकेट। उसके बाद आता है आपका system dot out dot print L N जो कि एक सिंटेक्स है जो कि प्रोग्राम को रन कराने के लिए, जहाँ पर हेलो जावा करके जो पहला पहला हमारे जो प्रोग्राम है उसे हम लोग रन करवाएँगे। तो इसको सेव कैसे करेंगे, कोई भी हम लोग पहले तो नोटपैड में या फिर नोटपैड प्लस प्लस में हम लोग ये कोड को लिखेंगे, कोई भी कोड को। उसके बाद हम लोग ये रन टाइम एनवायरनमेंट में या फिर हम लोग Command Line Argument के थ्रू हम लोग कमांड लाइन के थ्रू हम लोग इसको रन करेंगे। तो इसे सेव कैसे करना है, जब भी हम लोग नोटपैड में हम लोग सेव करेंगे तो जैसे यहाँ पर देखिए क्लास जो नेम होगा और आप जब सेव करेंगे फाइल को तब दोनों ही सेम होनी चाहिए। अगर उसका अगर क्लास के बाद अगर सिंपल का जो एस कैपिटल में है तो उस आपका जो फाइल है वो सेव भी किसमें होगा, उसी में उसी में ही होगा। एकदम जो नाम होगा वो एकदम एग्जैक्ट वही रखना है आपको, नहीं तो फिर इसमें एरर आपको दिखेगा। जैसे यहाँ पर सिंपल लिखा हुआ है तो यहाँ देखिए सिंपल डॉट जावा करके आपको सेव करना है। तो इसका जो आउटपुट आएगा, पहला तो आपका आउटपुट है वो है हेलो डॉट जावा जो आपको यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यही चीज़ आपको आउटपुट आएगा। तो आप कंपाइल कैसे करेंगे, तो कंपाइल करने के लिए ये ज़रूर आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि कैसे कंपाइल और एग्जीक्यूट करते हैं। तो पहला जो कंपाइल करने का जो तरीका है वो है उसका जो आपका कमांड है जावा सी स्पेस, उसके बाद आपका जो फाइल का नेम है फाइल नेम देंगे डॉट जावा। ये हो गई आपकी आपका जो कमांड हो गया जो आपको रन कराने के लिए, कंपाइल कराने के लिए आपको यूज़ करनी पड़ेगी। नेक्स्ट आपको आती है रन का कैसे करेंगे, एग्जीक्यूट कैसे करेंगे। उसके बाद आप आएंगे कि यहाँ पर जावा डॉट सिंपल, जैसे जावा लिखेंगे और आपको सिंपल जो फाइल का जो नेम है वो फाइल का नेम आपको यहाँ पर देना है, ठीक है। तो आप ये अगर देंगे तो आपका ये रन कर जाएगा।
नेक्स्ट आगे चलते इसका ये कैसे रन होती है, इसका जो फ्लो है मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि जो आपका जो प्रोग्राम है वो रन कैसे करती है। जावा का जो प्रोग्राम होता है वो रन करने के लिए वो जावा सी टूल का यूज़ करती है, जो कि जावा कंपाइलर कन्वर्ट करता है उसका सोर्स कोड को बाइट कोड में उसको क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है। तो क्या पहला तो हम लोग जावा कोड लिखते हैं, जो कि एक सिंपल जावा जो होता है, ये हम लोग जावा कोड लिख रहे हैं। कंपाइलर क्या करता है, उसको कन्वर्ट कर देता है बाइट कोड में, जो कि सिंपल डॉट क्लास में, जो कि ये क्लास फाइल है, जो यहाँ पर आपका जो आपका यहाँ पर रन करता है क्लास फाइल, जो कि यहाँ पर सिस्टम जो समझता है बाइट कोड में, तो बाइट कोड यहाँ पर बाइट कोड में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जावा कंपाइलर कर देता है। तो कंपाइलर का काम समझ रहे हैं कि कंपाइलर यहाँ पर क्या करती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि इसका जो पैरामीटर्स है, तो इसमें जो जो यहाँ पर यूज़ किए हुए हैं, तो देखिए यहाँ पर हमने क्या क्या यूज़ किया था, जैसे कि क्लास क्या होता है, पब्लिक क्या होता है, स्टैटिक क्या होता है, वॉइड क्या होता है, मेन क्या होता है, स्ट्रिंग क्या होता है, system dot out dot print L N जो होता है ये क्या होता है। पहला क्लास, क्लास क्या है, क्लास एक कीवर्ड है जो कि डिक्लेयर करनी पड़ती है जावा में। इसके बाद आती है पब्लिक क्या है, पब्लिक एक कीवर्ड है जो कि एक एक्सेस मॉडिफायर है, वो किसको रिप्रेजेंट करता है, वो अपन, अपना जो कोड है उसको विजिबल करने के लिए, विजिबिलिटी के लिए, वो जिस जिससे कि सबको ही को वो दिखे, उसके लिए ये विजिबल सबको ही को दिखाई देता है, इसीलिए यहाँ पर ये पब्लिक किया गया है। तो ये पब्लिक कीवर्ड यहाँ पर यूज किया गया है। इसके बाद आते हैं स्टैटिक। स्टैटिक क्या है, स्टैटिक एक कीवर्ड है जो कि डिक्लेयर करते हैं एज ए स्टैटिक। और ये क्या करता है, ये एक ऑल्सो एक, एक स्टैटिक मेथड भी है, जो कि एडवांटेज है कि मेथड को इसको अलग से कोई ऑब्जेक्ट को इन्वोक नहीं कराना पड़ता है स्टैटिक मेथड में, जो कि मेन जो मेथड है उसको एग्जीक्यूट करता है किसके थ्रू, जेवीएम के थ्रू। तो यहाँ पर जो इसकी रिक्वायरमेंट दूसरे चीज ऑब्जेक्ट की जो क्रिएट करने की जरूरत पड़ती है, यहाँ पर जरूरत नहीं है क्रिएट करने की, जो कि इन्वोक करता है मेथड को। तो ये क्या करता है, सेव करता है मेमोरी को, जो हम लोग प्रोग्राम जो लिख रहे हैं उसका जो आपका स्पेस है उसको सेव करता है वो। इसके बाद आता है वॉइड। वॉइड क्या है, वॉइड एक रिटर्न टाइप मेथड है, जहां पर इसका मतलब क्या है कि ये कोई भी रिटर्न वैल्यू नहीं देता है। इसका मतलब क्या है कि ये कोई भी रिटर्न वैल्यू वैल्यू नहीं देता है। ये ये क्या क्या ये क्या है, ये एक रिटर्न टाइप मेथड है, ये वैल्यू नहीं पास करता है, ये मेथड है। इसके बाद आती है मेन। मेन जो मेन जो है, मेन क्या है, किसको रिप्रेजेंट करता है, ये पॉइंट आपका प्रोग्राम को आपको रिप्रेजेंट करता है कि यहाँ से आपका प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, आपका रन हो रहा है, यहाँ से आपका प्रोग्राम स्टार्ट होता है। मेन स्टार्टिंग जो होता है ये मेन फंक्शन मेन से होता है। इसके बाद आता है स्ट्रिंग जो एंगल ब्रैकेट के अंदर, इसके बाद आता है आर्ग्स जो क्या है, एक कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट है, जहां पर हम ये इसके बारे में और इन डेप्थ बाद में आप लोग के साथ शेयर करेंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ी नहीं तो वीडियो बन जाएगी। तो नेक्स्ट इसके बाद आता है आपका system dot out dot print L N. ये क्या है, ये एक आपका जो सिंटेक्स है, जो एक स्टेटमेंट है प्रिंट, ये ये क्या है, ये एक प्रिंट स्टेटमेंट है, जो कि एक सिस्टम क्या है, एक क्लास है जिसका ऑब्जेक्ट क्या है, प्रिंट एल, प्रिंट स्ट्रीम। प्रिंट स्ट्रीम क्या है, एक क्लास है जो कि प्रिंट एलन को एक मेथड के थ्रू प्रिंट स्ट्रीम क्लास को प्रिंट करते हैं, जो कि यहाँ पर system dot out dot print L N को में काम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्रिंट जो system dot out dot print L N का काम क्या है, ये प्रिंट कराने के लिए। कोई भी आप, कोई भी आप स्ट्रिंग को आप अगर प्रिंट कराना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या सिंटेक्स की जरूरत पड़ेगी स्टेटमेंट की, system dot out dot print L N, इसकी जरूरत पड़ेगी। नेक्स्ट आगे अगर चलते हैं तो हम लोग ये अब, अब प्रैक्टिकली इस चीज़ को देखेंगे। चलिए हम लोग प्रैक्टिकली इस चीज़ को हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट।